हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? और आप सभी को संडे की, रविवार की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और आज फादर्स डे है, उसके लिए भी सभी पापा पापा को, डैडी को मेरी तरफ से हाथ जोड़ के नमस्कार और सभी को हैप्पी फादर्स डे। चलो आज की न्यूज़ बहुत सारी गुड न्यूज़ हैं। पहली गुड न्यूज़ एक भारत बायोटेक की नेज़ल वैक्सीन से जुड़ी हुई आ रही है। दूसरी न्यूज़ ये कि केसेस कुछ थम से गए हैं। और तीसरी गुड न्यूज़ एक और है, वो मैं बाद में बताऊंगा, <laughs> सस्पेंस। तो शुरू करूं? फिर आप कहोगे आप लंबा खींचते हो, लंबा नहीं खींचूंगा। बारह हज़ार आठ सौ अट्ठानवे केसेस आए हैं, ठीक है, और बहत्तर हज़ार चार सौ चौहत्तर एक्टिव केसेस हैं, बहत्तर हज़ार के आसपास पहुंच चुके हैं, पंद्रह डेथ हुई हैं, ठीक है। तो कुल मिला के हालात अभी ठीक हैं। कल तेरह हज़ार से ऊपर केसेस आए थे, आज फिर बारह हज़ार कुछ हो गए हैं। हो सकता है टेस्टिंग कुछ कम हुई हो, हालांकि कुछ भी कह पाना भी जल्दी है, पर मेरा अपना ये मानना है कि कुछ प्रदेशों में पीक आ चुका है, जैसे कि केरला में, जैसे कि महाराष्ट्र में, यहाँ पे पीक आ चुका है। बाकी जगह भी धीरे धीरे आना शुरू होगा। सारे प्रोसेस में आ, कहीं पहले तो कहीं बाद में करते करते पंद्रह बीस दिन लग जाएंगे, लेकिन दिल्ली में भी बस और चार पाँच दिन की बात है, दिल्ली में भी पीक आ चुका होगा। और ये कोई वेव नहीं है, फिर बोल रहा हूँ, ये एक माइक्रोवेव है, इसलिए माइक्रोवेव में खाना गर्म करिए और ऐश करिए। महाराष्ट्र में तीन हज़ार आठ सौ केसेस, केरला में तीन हज़ार दो सौ तिरपन cases, Karnataka seven fifty, Tamil Nadu five ninety six, Andhra forty three, UP चार सौ सतहत्तर, वेस्ट बंगाल टू एटी एट, दिल्ली में पंद्रह सौ चौंतीस केसेस है, seven point seven positivity rate है। तो दिल्ली में भी थोड़े से केसेस कम हुए हैं, कल सत्रह सौ से ऊपर पेशेंट आए थे और आज थोड़े कम हुए हैं। दिल्ली में एडमिट पेशेंट दो सौ पंद्रह हैं, आईसीयू में सत्तर हैं और ऑक्सीजन के ऊपर सेवेंटी नाइन है और वेंटिलेटर पे तेरह पेशेंट है। ये थोड़ा सा एक बात है कि वेंटिलेटर पे जितने पेशेंट ज़्यादा होंगे तो आने वाले टाइम में डेथ भी बढ़ेंगी, सोच लीजिए, क्योंकि मैं हमेशा बताता हूँ, अब किसी को बुरा लग सकता है सुन के, वेंटिलेटर पे जितने भी पेशेंट कोविड में होते हैं फिफ्टी परसेंट के आसपास ही बचाए जा पाते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। तो सॉरी टू से, मेरी सिर्फ आप लोगों से एक सहानुभूति है और आप लोगों के लिए सिर्फ प्रे कर सकता हूँ कि भगवान सबको ठीक कर दे। आ, अभी जो जीनोम सीक्वेंसिंग हुई है उससे पता ये चला है कि बी ए टू के सिक्सटी परसेंट केसेज हैं और B A two point three eight के थर्टी थ्री परसेंट। तो ज, तो ज़्यादातर केसेस ओमिक्रॉन के भाई बहन ही हैं और ओमिक्रॉन कितना निखट्टू था, कितना आलसी था, ये वहीं से पता चल रहा है। तो कोई ज़्यादा घबराने वाली बात है नहीं। बड़े लोग बड़ी गल्ला, इतना घबराए मत यार, साडे नाल रहोगे तो साडे नाल रहोगे तो ऐश करोगे, जिंदगी दे सारे मजे ऐश करोगे, साडे नाल तो ये थे दिल्ली के हालात और मुंबई में दो हज़ार चौवन केसेस आए हैं। तो मुंबई में भी हालात अब थोड़े से थमते हुए नज़र आ रहे हैं। और इधर जीनोम सीक्वेंसिंग जो हमारा दिल्ली में है I L B S वहाँ पे जीनोम सीक्वेंसिंग बढ़ा दी जा रही है क्योंकि केसेस बढ़ रहे हैं तो जीनोम सीक्वेंसिंग भी बढ़ा रही है पता लगाने के लिए कि कोई नया वेरिएंट तो नहीं आ गया, पर मुझे लगता नहीं ऐसा कोई नया वेरिएंट होगा। ये सब ट्रांसपोर्टेशन, छुट्टियाँ, गर्मी की, मिलना जुलना बढ़ गया है, मास्क उतर गए हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, ये सब तो होना ही है। इतना थोड़ा बहुत तो होता ही रहेगा, आप कुछ भी कर लो, है ना। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अब अब इस स्टेज पे पहुँच गया जहाँ आपको सोचना पड़ेगा अपने नियमों के बारे में। जो हमने इतने तगड़े नियम बना रखे हैं, उतने तगड़े नियम अब क्या चलते रहेंगे या मास्क फ्री इंडिया हो जाएगा, ठीक है। तो मेरी कौन सुनेगा, <laughs> छोटे लोग छोटी गल्ला। एक बात आपको जीनोम सीक्वेंसिंग के बारे में बता दूं कि I L B S जो है वसंत कुंज के आसपास 350 सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के हो पाते हैं 4 से 5 दिन में, और जिनकी सीटी वैल्यू 25 से आ, कम होती है सिर्फ उन्हीं का टेस्ट हो सकता है। यानी कि उसमें मटेरियल तो होना चाहिए ना, इतना इतना वायरल लोड तो हो जिसका टेस्ट हो पाए। तो 25 से कम अगर है तो वायरल लोड थोड़ा सा ज़्यादा है। और लेकिन आप लोग घबराना मत। अब अब होगा क्या कि अब अपनी रिपोर्ट देखोगे, हैं मेरा तो सिटी वैल्यू 24 है डॉक्टर साहब मैं क्या करूं, कुछ नहीं होता, ठीक है। और जिन लोगों को पहले ओमिक्रॉन हुआ था जनवरी में, क्या उनको दोबारा इस समय इन्फेक्शन हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है और हो रहा है, क्योंकि छः महीने से ज़्यादा इम्यूनिटी रहती नहीं है, छः से आठ महीने मैक्सिमम है। तो जनवरी से लगा के देख लो भाई, छठा महीना ही चल रहा है, ठीक है। कर्नाटक गवर्नमेंट ने एक रूल पास किया है <laughs> पास क्या किया उन्होंने बोला है कि किसी स्कूल में अगर 10 से ज़्यादा बच्चे पॉजिटिव हो जाएं तो 2-3 दिन की छुट्टी कर दो। बच्चे बड़े खुश हो रहे होंगे, बच्चों को छुट्टी से मतलब होता है, वो तो खुश हो रहे थे जब कोविड में तो बड़े खुश थे, हाँ हाँ कोविड हो जाए कोविड हो जाए कोविड बढ़े। सच बता रहा हूँ, बच्चे तो खुश होते थे जब कोविड के कैसे बढ़ते थे, 1 लाख हो गए, 2 लाख हो गए। बच्चे क्या है, बच्चे हैं ना, बच्चे मन के सच्चे, बेचारों को छुट्टियां चाहिए। हमें भी याद है हमारे यहाँ तो बारिश होती थी तो रेनी डे हो जाता था, छुट्टी हो जाती थी। हम तो सुबह देखते ही रात को सोते हुए पहले बादल देख के आते थे बाहर, बादल हैं पापा, बादल हैं पापा, बादल, अब सो जा। सुबह उठते ही जैसे ही बारिश शुरू हो जाती थी, और इतनी तेज कई बार बारिश हो रही होती थी स्कूल जाने के टाइम पे, ये अंदर दुबक के बैठ जाते थे, छुट्टी हो गई, पता चल पता चल जाता था कि आज छुट्टी हो के ही रहेगी। घंटी बजाने वाला भी बेचारा बाहर नहीं आता था घंटी बजाने। अरे यार। और मुंबई में बच्चों में, यंग एडल्ट्स में कोरोना बढ़ रहा है। हर 10 में से एक को जो है वो 20 साल से कम उम्र का है, ठीक है। अब बाकी तो कैसे बताया ही नहीं, मैं तो दिल्ली के बाद भूल गया। उड़ीसा 38, राजस्थान 123, गुजरात 234, छत्तीसगढ़ 94 और हरियाणा 712 और बिहार 69 और एमपी 65 और जी तेलंगाना 247 और भगवान तुम्हारा भला करे राजस्थान 92, नहीं पंजाब 92, आसाम 25, जम्मू कश्मीर 27, उत्तराखंड 30, झारखंड 27, यूके 30, जम्मू कश्मीर 24, हिमाचल, साडा हिमाचल अभी हो क्या मैं हिमाचल सम्मान दिया था मुझे, thank you doctor Kusum, thank you doctor Naresh ji. Goa 139। भाई हिमाचल की तो पुलिस भी बड़ी ईमानदार है, मैं सच में मैं मिल के आया हूँ, कसम से पहाड़ी लोग बड़े ईमानदार होते हैं भाई, ज़्यादातर। पॉलिटिशियन की बात नहीं कर रहा हूँ, पॉलिटिशियन की बात नहीं कर रहा हूँ, पॉलिटिशियन तो ज़्यादातर जगह एक जैसे होते हैं, फिर भी रिलेटिवली मुझे लगता है पॉलिटिशियन भी थोड़े बहुत ईमानदार होंगे, थोड़े बहुत। सोनिया गांधी से गुड़ी गुड न्यूज़ आ रही है। सोनिया गांधी जी के अब नीचे के टेस्ट होते हैं, सीटी सीटी स्कैन हुआ है चेस्ट का, नीचे कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, और पोस्ट कोविड के सिम्टम भी देखने के लिए टेस्ट हो रहे हैं। <laughs> वैसे सोनिया जी आपको बात बता दूं, पोस्ट कोविड सिम्टम साल भर भी चल सकते हैं, तो अब आपको ईडी के सामने एक साल नहीं भी मिलोगे तो चलेगा, बहाना है आपके पास। मैं बता रहा हूँ, टिप्स दे रहा हूँ कांग्रेस वालों को, एक साल तक चल सकते हैं पोस्ट कोविड सिम्टम, ध्यान रखो तुम, ध्यान रखो सोनिया जी का। ईडी वालों तुम भी सुन लो। <laughs> Post covid covid. Bharat Biotech से जुड़ी गुड न्यूज आ रही है। भारत बायोटेक ने जो उनकी नाक में देने वाली वैक्सीन थी उसके ट्रायल पूरे हो गए, फेज थ्री ट्रायल। तो बल्ले बल्ले ओ शाबा शाबा, तो कुछ नहीं करना अब, अब बस वैक्सीन के नाम पे नाक में छिड़काव करना होगा, और नहीं वैक्सीन अंदर और वायरस बाहर, दमादम मस्त कलंदर, अली दा पहला नंबर और वायरस बंदर। <laughs> यूएस के national security adviser Sullivan positive हो गए। <laughs> बताओ, अब नेशनल सिक्योरिटी के तुम देख रहे थे, तुम्हारी सिक्योरिटी कोई और भेद गया। वायरस कोविड किसी को नहीं छोड़ता भाई, कोविड के आगे सब, चाहे वो अब तुम आ, कितने भी बड़े इंसान क्यों ना हो, कितने भी छोटे इंसान क्यों ना हो, कोविड के आगे सब फेल थे, सब। कितने बड़ा पंडित क्यों ना हो जिसने बोला था ये होगा, बाईस बड़ा अच्छा जाएगा, इक्कीस बड़ा अच्छा जाएगा, वो इक्कीस वो उसको भी ले गए साथ में। सब धरे के धरे रह गए, बड़े बड़े सूरमा, बड़े बड़े भविष्यवक्ता, सब सब यहीं रह गए। कोविड ने ये दिखा दिया भाई मैं ही हूं बलवान, हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग, हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग, हुड़ दबंग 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 दबंग। तो सबसे बड़ा दबंग कोविड है। और आप लोगों को सिर्फ मैं इतना बोलूँगा कि यार आज फादर्स डे है और बड़े लोगों के फादर्स चले भी गए होंगे इस दुनिया से, माँ भी गई होंगी, फादर्स भी चले होंगे। तो मैं सिर्फ आपको यही बोलूँगा कि भाई समय का चक्र कुछ ऐसा चला है, बड़े लोगों को छीन के ले गया, तो आप लोग निराश अब मत होइएगा। ज़िंदगी तो जीनी है ना आपने, है ना। कहता हूँ कि कहना आसान होता है, करना मुश्किल होता है। जिन जिन लोगों के गए हैं लोग, इस फादर्स डे पे आपको अपने फादर की याद आ रही होगी और।
सिर्फ एक गीत है, याद आ रहा है। हाँ चल के तुझे मैं लेके चलूं एक ऐसे गगन के तले, जहाँ गम भी न हो आंसू भी न हो, बस प्यार ही प्यार मिले, एक ऐसे गगन के तले। जी हाँ, हर फादर यही चाहता है कि मैं ऐसे बच्चे को अपने ऐसे गगन के तले लेके जाऊं जहाँ सिर्फ प्यार ही प्यार हो। बाप ज़्यादा बोलते नहीं हैं, थोड़े से प्रैक्टिकल होते हैं, माँ थोड़ी इमोशनल होती हैं। बाप हर समय रो के नहीं दिखा सकता, माँ रो के दिखा सकती है, लेकिन फादर फादर होती है, माँ माँ होती है, और दोनों ही उतने ही इम्पोर्टेंट हैं। ठीक है, थैंक यू वेरी मच. आपका अपना मुन्ना भाई एमबीबीएस, बाय।